लो, आ गई मेरी तोस्त, आ गई तू, हाँ, आ गई, आ गई मैं, हाहा, कैसी है तू, मैं बहुत बुरी और गंदी हूँ, तू पता, तू कैसी है, मैं भी बहुत बुरी और गंदी हूँ, हाहा, मैं इसका सर काच कर अपना जनम दिन मनाऊंगी, मेरा सर, मेरा सर मत काचना, मेर एक ही सर है मैं फिर बात कैसे करूंगा मैं सुनूंगा कैसे मैं देखुंगा कैसे ना ना मेरा सर मत काटना फिर लोग कहेंगे देखो देखो बिना सरवाला लड़का कुछ देर पहले शाम हो गई है बिट्टू और बबलू कहा है अभी यही तो थे मुझे क्या पता ठक गया बबलू कहा है दौर के आया वरना वह चुडेल मुझे आज खा जाती कौन खा जाती बबलू कहा है यह पता हम पुराने भूद्या घर के पास गये थे तो क्या हुआ वहाँ जो चुडेल रहती है वह बबलू को उठा कर ले गई मैं बहुत मुश्किल से अपनी जान कितनी बार बोल दिया उस चुडेल के आसपास मत जाना मेरे बबलू को बचा लो कैसे बचा लू मुझे भूत चुडेल से डर लगता है डर लगता है कैसे आदमी हो यह पैंट को पहनी है सारी पहन लो क्योंकि तो मर्द कहलाने लाइक ही नहीं हो वहां तुम्हारे बेटे को चुडेल उठा कर ले गई है और इनको डर लगता है कैसा आदमी हो मेरी किसमाट फूटी है जो मैंने तुमसे शादी की अखबार खरीतने को पैसे नहीं है रोज एक अखबार पढ़ते है पता नहीं क्या पढ़ते है क्या लिखा है इसमें नाम मेरे बाप ने मेरी कमर तोड़ दी कितनी जोड से मारा उसको क्यों मार रहे हो मारने है तो चुडेल को मारो जो तुम्हारे बेटे को उठा के ले गई है खड़े क्या हो जाओ जा रहा हूं नौकर समझती है डाचते रहती है बबलू मैं आ गया मेरा बेटा बबलू मैं तुछे बचाने आ रही हूं मेरे भाई मैं आ रहा हूं तुछे बचाने ने ने बेटा बबलू खरे क्या हो चुडेल के घर के अंदर जाओ मेरे बेटे को बचा के लाओ मुझे डर लग रहा है क्या दर लग रहा है परेशान कर दिया इस आदमी ने वो चुडेल मुझे खा जाएगी मेरे भाई मैं आ रहा हूँ तुझे बचाने इस बच्चे का खून पियोंगी मेरे भाई को छोड़ दे वरना मेरे पापा को गुसा आएगा तो तुझे बहुत मारेंगे छोड़ेल में हमारे बेटेको छोड़ता हूं चुड़ेल में तेरे हाथ जोड़ता हूं आज मेरा जनम दिन है बर्थडे बर्थडे मैं आज अपने बर्थडे मनाऊंगी और तुमको खा जाऊंगी आज बर्थडे है बर्थडे में सब दूसरों को खिलाते हैं यह हमको खाएगी क्या चुडेल है क्या चुडेल है आज से एक हजार साल पहले मैं चुडेल पैदा हुई थी पहले मैं अपनी मा को खा गई फिर अपने पापा को खा गई फिर अपने परिवार को खा गई और चुडेल बन गई बिट्टु के पापा बचा लो यह चुडेल हमको खा जाएगी बिट्टु के पापा हमको बचा लो कोई नहीं बचा सकता हरसे कह रही थी चलो चलो बबलु को बचा लो यहां अपने को बचाना मुश्किल हो गया है आज अपने जनम दिन पर मैंने अपने दोस्त को बुलाया है उसका नाम है भूतमी हम दोनु मिलकर तुम सब का खून पियेंगे और फिर बर्थडे मनाएंगे हमको मत मारना हम मनाएंगे तेरा बर्थडे है है लगता है तुम सब को मरने के बहुत जल्दी है वरना एसी हरकत कभी नहीं करते हैं मैं तुम सब को कच्च चबा जाओंगी लो आगई मेरी दोस्त मेरी दोस्त आ गई तू कैसी है तू मैं बहुत बुरी और गंदी हूं तू पता तू कैसी है मैं भी बहुत बुरी और गंदी हूं अरे क्या बाग आज बहुत इंसानों को भकड के लाई है आज हम इनको काट कर खाएंगे फिर तेरे जनम दिन की खुशिया मनाएंगे काटना है तो अपने बाल काटो अपने दाद काटो अपने नाकुन काटो देखो बिल्कुल भूत चुड続 जैसे बने हो मैं तो भूल गया घ्रढ़ से पहले इसको कात कर खाते है मैं इसका सर काट कर अपना जनम दिन मनाऊंगी मेरा सर मेरा सर मत काटना मेरा एक ही सर है मैं फिर बात कैसे करूंगा मैं सुनूंगा कैसे मैं देखूंगा कैसे ना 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 मेरा सर मत काटना फिर लोग कहेंगे देखो देखो बिना सर वाला लर्का मेरा सर मत काटना मैं तो हीरो जैसा दिखता हूँ मैं फिर बाल कैसे बनाऊंगा सर तो काट नहीं नहीं दूँगा मरने को तैयार हो जा लगता है मौत के दर से पागल हो गया है मैं पागल नहीं हुआ हूँ तुम्हारे पीछे जो खड़ा है वो तुमको मारने वाला है कौन खड़ा है? मुझे कोई दिखाई नहीं दे रहा पीछे खड़ा है पीछे कौन है? कौन है? मैं सबको खा जाओंगी कौन है? कौन है? कोई दिखाई नहीं दे रहा देखते रहो अभी दिख जाएगा अपा भागो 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 भाग गया ये बहुत तेज निकला अब मैं किसको खाऊं कैसे अपना पर्थडे मनाऊं मेरी दोस्त मैं तुझे खाकर अपना पर्थडे मनाऊंगी